अगर आपका भी प्रॉपर्टी संबंधित कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम वीडियो के माध्यम से जो है जवाब देने का प्रयास करेंगे, ठीक है। और सबसे पहले जब कमेंट करेंगे तो आप नीचे जो है अपना स्टेट का नाम जरूर लिखें, ठीक है, ताकि दूसरे स्टेट का भी लोग हैं तो उनको जो है हम बेहतर सलाह जो है दे पाएंगे। अगर दूसरे जो भी स्टेट के होंगे उसके अकॉर्डिंग जो है आपको जानकारी दे पाएंगे, ठीक है। अगर आप जो एक तरह से हमारा फेसबुक अगर आप यूज करते हैं तो आप computer key ninety nine search करेंगे, ऐसा पेज मिलेगा, पेज को लाइक कर लें और वहां से भी आप हमको मैसेज भेज सकते हैं। ये प्रमोद कुमार पूछ रहे हैं, सर जो है कागजी बंटवारा नहीं हुआ है और जो है चाचा जमीन को फ्रंट से जमीन जो है को बेच रहे हैं तो क्या करें। देखिए, अगर आपका यहाँ पे सर कागजी बंटवारा नहीं हुआ है तो सबसे पहले एक आवेदन बनाइए, ठीक है। आवेदन बनाने के बाद, इसलिए कि ज़मीन वो रजिस्ट्री कर सकते हैं अगर ज़मीन पूर्वज के नाम पे है तो आवेदन लिखिए, आवेदन में रजिस्ट्रार को आवेदन दीजिए, ठीक है, जहाँ पे रजिस्ट्री होता है। ये मेरा खाता खेसरा है ना को ये लोग जो है बेच रहे हैं, लेकिन ये चीज़ लेकिन ये चीज़ नहीं है कि आप रजिस्ट्रार को आवेदन दे देंगे तो आपका ये जो है सब कुछ रुक जाएगा। और आप उसके पहले उसके पहले जो है आप उसमें कोर्ट के लिए प्रक्रिया भी फाइल कर दीजिए और उसको भी मेंशन कर दीजिए कि मैंने कोर्ट में पार्टीशन सूट फाइल किया है। आपको बंटवारा के लिए आप कोर्ट में पार्टीशन सूट फाइल कर सकते हैं या डी सी एल आर के पास भी जो है अपना केस फाइल कर सकते हैं। उसको भी देने के बाद रजिस्ट्री जो है आपका फिलहाल नहीं होगा। अगर पार्टीशन सूट करेंगे कोर्ट से तो वो भी एक बेस्ट है, वैलिड है और डी सी एल आर के पास से भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो दोनों तरीका जो है अपना के आप उसको रोकने रो, बिल्कुल रोक सकते हैं। फ्रंट से अगर कोई बेच सकते बेच रहे हैं अगर ज़मीन तो ठीक है, ज़मीन का रजिस्ट्री रोकने का आपके लिए सबसे पहले यही एक बेहतर विकल्प है। हाँ, अगर आप पार्टीशन सूट कर देंगे, ज़्यादा कॉस्ट नहीं लगता है, उसमें बहुत कम कॉस्ट लगता है, ज़्यादा शुल्क नहीं है। पार्टीशन सूट का मतलब होता है कि आपका जो भी पूर्वज का ज़मीन है जो उसका अपना एक आपस में बंटवारा आपको करके देना, ठीक है, सबको करके देना, ठीक है। तो वो चीज़ में जो भी होता है फ्रंट वगैरह होता है तो सबको मिलता है, ऐसा नहीं है जितना भी मिले, लेकिन मिलता सबको है कानूनी तरीके से। जो भी चीज़ होता है, कोई ज़मीन रोड साइड में तो किसी एक को तो नहीं दिया सकता है, तो जितना भी मिलेगा सबको मिलेगा। तो ये सब चीज़ जो है कोर्ट के फैसले में देखा जाता है, ठीक है। तो ये आपके लिए बेहतर विकल्प है। नहीं तो आप जो है आप वहाँ पे रजिस्ट्रार को जरूर जाके आवेदन करें। दूसरा, आप उसमें ज़रूर मेंशन कर दें कि हमारे द्वारा कोर्ट में जो है ये चीज़ फाइल किया गया है ताकि मेरा सही से बंटवारा हो सके। जो ज़मीन बेचा जा रहा है वो फ्रंट का ज़मीन है और ये जो है आपसी हिस्सा अभी नहीं लगा है, फ्रंट की ज़मीन में मेरा भी हिस्सा होगा। तो ये बात अगर आप मेंशन करेंगे तो सबसे बेस्ट तरीका है, सबसे ज़्यादा सही तरीका है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, यहाँ ये पूछ रहे हैं कि ये जो है बंटवारा नामा नहीं है, खतियानी ज़मीन का सर्वे जो है ये ये बोल रहे हैं नहीं, बंटवारा नम, नम नहीं है और मतलब खतियानी जमीन जो है, देखिए बंटवारा नहीं है मतलब जमाबंदी अलग अलग नहीं है। देखिए जमाबंदी अलग अलग नहीं नहीं है, जमाबंदी अलग अलग नहीं है तो जो अभी फिलहाल नाम है उसी नाम से सर्वे हो जाएगा। देखिए सर्वे इसीलिए करा जाता है कि जो लोग अब वर्तमान में हैं, जीवित हैं, उनके नाम से जमीन हो जाए। लेकिन ताकि अगर आपसी मतभेद है, आपस में कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, बंटवारा नहीं कर पाए है कोई या जो भी है वो चीज़, तो वो उसमें दिक्कत है किसी को, तो उसके लिए फिर जो है जिसके नाम से ज़मीन है वर्तमान में उसी के नाम से ज़मीन का सर्वे हो जाता है कि जिसके नाम से पुराना खतियान है, तो जिसके नाम से सरकार के पास इंफॉर्मेशन दर्ज है, ठीक है। अगला सवाल ये पूछ रहे हैं सर मेरे पिताजी जो उन्नीस सौ सत्तर में भतीजा के नाम से बख्शीश कर दिए थे, अब वो दोनों भतीजा अपने वाइफ के नाम से ज़मीन कर दिया, दोनों भतीजा जो है अपने वाइफ के नाम से ज़मीन कर दिया है, क्या उसमें मेरा हक होगा? देखिए हम आपको बताते हैं। देखिए इसमें जो है सबसे पहले आप जो है ये बता रहे हैं कि उसमें मेरा हक होगा या नहीं। देखिए वो जो बख्शीश जो भी किया गया वो अगर वैलिड तरीके से किया गया, सही कागज बना के किया गया, ठीक है, तो फिर तो मान लेते हैं कि वो किया गया या मान जो भी ये सब तरीके से किया गया। दूसरा मौखिक किया गया अगर, ठीक है, मौखिक किया गया, डायरेक्ट जमीन का जमाबंदी बन गया, तो फिर बिल्कुल होगा आपका, तब कानूनी तरीके से बिल्कुल आपका होगा, तब तो वो मौखिक का कोई वैल्यू नहीं होता कानून के नज़र में। कानूनी तरीके से आप उसको बिल्कुल ले सकते हैं अगर वो आपको इसको जो है अनवैलिड करार दे दें, इसको ये जाली करार दे दें अगर पिताजी आपके नहीं हैं तो, है ना, तो तब बिल्कुल आपका होगा, कोई तरह का समस्या नहीं होगा। लेकिन अगर कोई रजिस्ट्री करके दे दिया, तो जमीन किसी को देना तो या तो वसीयतनामा बनाना होता है या जमीन को रजिस्ट्री कर देना होता है। एक होता है कि डायरेक्ट जाके उसका जो है नाम से वो दे दिए और वो आदमी उसको यू जो है एक तरह से यूज कर लिया या अपने नाम से रसीद कटा लिया और जमीन बेच लिया, तो फिर कभी नहीं होगा, है ना। जमीन लेने का मतलब होता है जमीन का रजिस्ट्री कर देना या जमीन को का वसीयतनामा के थ्रू जो है मतलब एक दान लेना, ठीक है। ये है कि जो है ये पुराना दस्तावेज मधेपुरा जिला का कब अपलोड होगा जरूर बताइए सर। ना देखिए सबका जो है पुराना हो रहा है, अभी तीन जिला का हो रहा है, भागलपुर है, दरभंगा है और एक और है कोई, है ना, तीन का हो रहा है। अभी आगे जो है सबका होगा, मधेपुरा का जब भी होगा तो हम जरूर आपको जो है बताने का प्रयास करेंगे। ये पूछ रहे हैं जमीन सर्वे का कागज ऑनलाइन जमा करने का। देखिए सर्वे का यहाँ इतना लग्जरी सिस्टम नहीं है जो आप ऑनलाइन जमा कर सकें। ऑनलाइन आप अपना जमीन का जमाबंदी और लगान अप टू डेट कटा के रखिए, ठीक, ताकि आपको कोई तरह का दिक्कत ना हो। ये पूछ रहे हैं सर मेरा नाम जो है वो समीम है और बिहार के भागलपुर जिला का हूँ। मेरे पिताजी जो है वो चार दादा को जो है जमींदार ने जमींदारी रिटर्न है उन्नीस सौ चौबीस का, जिसमें एक बीघा दस कट्ठा है जमीन, उसमें हम लोग के पूर्वज भी उसी मकान में रहते हैं, हम भी उसी में हैं, हैं लेकिन जो है सिर्फ दो कट्ठा ही बाकी लोगों ने उस पर कब्जा कर रखा है, सारा जमीन पे उस पे स्कूल भी बना दिया है उन लोगों ने, है ना। कहते हैं कि सब सरकारी जमीन है, सब ये हल्ला कर रखा है, अब मैं क्या करूं, आप मेरा हल हेल्प करें, ठीक है। तो सर प्लीज़ इसमें जो है ज़मीन पे मेरा पूर्वज भी हम लोग को है ना क्या करना पड़ेगा। देखिए अगर आपके नाम से वो ज़मीन है और आपका पुराना वो है है ना, पुराना आपके नाम से है, नया जो भी है जिसके नाम से बना वो मायने नहीं रखता, लेकिन पुराना आपके नाम से है सारा और नया हो सकता है सरकारी बन गया या जो भी है वो आपको भैरी कर लें। और ये अगर कब्जा कर पे उस पर स्कूल ये सब बना दिया है ना, तो ये कहीं अधिकारी के द्वारा नहीं, आपको कोर्ट के द्वारा ही होगा। आप उसके लिए कोर्ट का सहारा ले सकते हैं, वही आपके लिए बेहतर विकल्प। अगला सवाल ये पूछ रहे हैं कि मेरे दादा परदादा के जमीन जमीन जो है दूसरा आदमी कर रहा है तो मेरा कैसे होगा। देखिए ये करने के लिए आपको फिलहाल अगर जो भी अगर दूसरा आदमी जबरदस्ती जोत रहा है उसको दूसरे आदमी के कब्जे में है, तो आप इसके लिए सी ओ और एस डी ओ को आवेदन कीजिए, ठीक है, दोनों जगह आवेदन कीजिए। पहला विकल्प यही है। दूसरा विकल्प यह है कि कोर्ट से उस पर टाइटल सूट कर दीजिए, कोर्ट से डिग्री होने के बाद जो है आपको प्रशासनिक मदद मिलेगा, फिर जमीन को जो आप कब्जा करा सकते हैं, ठीक है। ये पूछ रहे हैं सर मेरा जो है छब्बीस डिसमिल छब्बीस साल पहले लिया था, पर उस पर जो है ये विवाद दायर किया, अब अभी तक मोटेशन नहीं हुआ है, प्लीज हेल्प। नहीं देखिए ये जो भी है उस पर अगर कोई भी विवाद है, आप जो भी साल लिए जमीन लिए हैं, अगर उस पर कानून कोर्ट से अगर कोई विवाद होगा, ठीक है, तो फिर कोर्ट का आदेश होने के बाद ही इस पर मोटेशन होगा, फिर कोई भी अधिकारी इसमें कुछ नहीं कर सकता है। जमीन पे अगर कानूनी तरीके से विवाद है और तब विवाद जब तक कोर्ट का डिग्री नहीं होगा, जिसके पक्ष में डिग्री हो तभी कुछ संभव है, उससे पहले जो है इसका जो है उस पर कुछ भी अगर संभव नहीं है। विवाद अगर कोर्ट के द्वारा है तो, कोर्ट के द्वारा नहीं है तब तो फिर जो है आप करवा भी सकते हैं, आप खुद डी सी एल आर के पास इसके लिए जा सकते हैं, ठीक है। ये पूछ रहे हैं केवाला है जमाबंदी नहीं है तो क्या क्या होगा। देखिए जमीन का अगर आपने रजिस्ट्री करा लिया, जमीन का जो है आपके पास केवाला है, ठीक है, तो सबसे पहले उसको ऑनलाइन कीजिए, ऑनलाइन कीजिए। ऑनलाइन करने के बाद अगर आप बिहार से बिलोंग करते हैं तो Bihar Bhumi dot government dot in, यार अपने से नहीं करना आपको तो आप कहीं से जाके जहाँ पे इंटरनेट रिलेटेड काम होता होगा वहाँ से आप करवा लीजिए। करवाने के बाद आपको कुछ थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो उसके बाद जो है आपका उसका दाखिल खारिज होगा। दाखिल खारिज होने के बाद जो है आपको उसका ज़मीन का रसीद लगान कट जाएगा। रसीद कटने के बाद जब रसीद को लेके जाएंगे कर्मचारी के पास तो जमाबंदी आपका वो जो है कर दिया जाएगा। तो जमाबंदी संख्या जरूरी है, जमाबंदी संख्या एक प्रूफ है, प्रूफ है ये नंबर का जमीन का मालिक जो है इस एरिए का कौन है, ठीक है। तो जिसका नाम दर्ज होता है वही उसका मालिक होता है, यही उसका तरीका होता है। तो ये होना बेहद जरूरी यहाँ पे होता है, ठीक।
ये पूछ रहे हैं पुराना जमीन का पेपर ऑनलाइन कर देना चाहिए सरकार को। बिल्कुल, बहुत जल्द ये जो है ना नए जो भूमि सुधार मंत्री आए हैं बिहार में, तो ये हम बिहार की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ पे पुराना ज़मीन का पेपर जो है बिल्कुल ऑनलाइन किया जाएगा, ठीक है। और अब जो है अब अपना पुराना ज़मीन का पेपर भी ऑनलाइन देख सकते हैं, कोई तरह का समस्या आपको नहीं होगा। आप अगर पुराना ज़मीन का जो है कागज़ ऑनलाइन देखना चाहते हैं तो आप इसको देख सकते हैं। और जब भी जिस तरीके से आएगा, किस क्या क्या उसमें दिया रहेगा, जो भी होगा वो सारा बात हम आपको यहाँ पे दिखा के, लाइव दिखा के जो है बताने का प्रयास करेंगे, ताकि उसको आप अच्छे से समझ सकें, अपना कागज़ भी अच्छे से निकाल सकें। पूरा जितना भी विवरण है वो देने का हम जो है प्रयास करेंगे, ठीक है। अगर आपके मन में कुछ सवाल है आप कमेंट करके पूछिए। अपना राज्य जो है, स्टेट है जो है स्टेट है वो भी कमेंट में जरूर लिखिए। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।